हेलो दोस्तों, मैं आपके सामने एक नया वीडियो लेकर आया हूं और इस वीडियो में आज आपको बताऊंगा कि पैराग्राफ के नीचे अगर या किसी लाइन के नीचे मुझे एक सिंगल लाइन ड्रॉ करनी है या डबल लाइन ड्रॉ करनी है या ट्रिपल लाइन ड्रॉ करनी है या डॉटेड डॉटेड लाइन ड्रॉ करनी है तो कैसे करेंगे। ये मैं आपको MS Word में एक मैजिकल ट्रिक के थ्रू बताऊंगा जिससे आप अपने किसी भी पैराग्राफ में या किसी भी लाइन के नीचे आप उस लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं एक मैजिक की तरह। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Hello guys, this is Sanjeev Kumar for ComTech Solution channel में मैं आपका स्वागत करता हूं और आज मैं आपको एक मैजिक सिखाऊंगा MS Word पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैं आ गया हूं MS Word पर, आपको वो आज मैजिक बताऊंगा जिससे आप बिना लाइन ड्रॉ किए MS Word पे स्ट्रेट लाइन कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। सिंगल लाइन हो, डबल लाइन हो या ट्रिपल लाइन हो या डॉटेड डॉटेड लाइन हो, इस तरीके से लाइन को अगर आप जनरेट करना चाहते हैं तो कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो जैसे आप, मैं बेसिक आपको एग्जांपल देता हूं। जैसे मानिए मैं यहाँ पे एक लाइन, एक वर्ड लिखता हूं, मैं अपने चैनल का नाम ही लिख देता हूं, ठीक है। अब इसके नीचे मुझे एक लाइन ड्रॉ करनी है तो हम क्या करेंगे, या तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है बॉर्डर का, यहाँ पे हम बॉटम बॉर्डर लगा देंगे तो ये स्ट्रेट लाइन ड्रॉ हो गया, ठीक। पर ये बहुत पतला है या बहुत ही, ठीक है, एक सिंगल लाइन में है। अब मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ पे एक लाइन और ड्रॉ हो जाए और वो लाइन कहाँ से हो, इंसर्ट में जाएंगे, शेप्स में जाएंगे, लाइन टूल लेंगे और यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे। तो ये तो सीधी लाइन तो, तो ड्रॉ नहीं होती, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, शिफ्ट बटन का यूज कर लेते हैं और इसको सीधा एक ड्रॉ कर लेते हैं। और यहाँ से हम इसको जाएंगे आउटलाइन, इसका साइज विड्थ हम बढ़ा देंगे तो ये चेंज हो जाएगा। इस तरीके से कर सकते हैं। बट मैं चाह रहा हूँ कि ऐसा ना करूँ, मैं एक मैजिकल ट्रिक यहाँ पे यूज करूँ जिससे लाइन ड्रॉ होता चला जाए। तो जैसे अगर आप यहाँ पे एक सिंगल लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं तो आप कीबोर्ड से न्यूमेरिकल की के पास आपके पास माइनस की होता है, उसको आप तीन बार या चार बार प्रेस करके एंटर कर दीजिए। तो यहाँ पे आपका एक सिंगल लाइन ड्रॉ हो जाएगा जैसे आपने बॉर्डर के थ्रू लगाया था। अब आप चाहते हो यहाँ पे आपके एक डबल लाइन ड्रॉ हो जाए तो आप कैसे करेंगे, तो आपको क्या करना है, इक्वल का साइन तीन या चार बार आप प्रेस करिए और इंटर कर दीजिए, तो यहाँ पे आपके पास डबल लाइन ड्रॉ हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे स्टार स्टार के सिंबल के थ्रू अगर लाइन जनरेट करना चाहते हैं डॉट डॉट के जैसा, तो आप यहाँ पे तीन बार स्टार या तीन से ज़्यादा अगर स्टार आप प्रेस करके एंटर करेंगे तो आपके पास यहाँ पे देखिए डॉटेड डॉटेड लाइन जनरेट हो गई। अब आप यहाँ पे चाहते हैं दो पतली लाइन हो और बीच में एक मोटी लाइन ड्रॉ हो जाए तो कैसे करेंगे, तो इसके लिए आप क्या करना है, आपको बस शिफ्ट के साथ हैच हैच बटन चार बार या तीन बार प्रेस करके एंटर कर देना है। तो यहाँ देखिए आपके पास दो पतली लाइन और बीच में एक मोटी लाइन ड्रॉ हो गई।
अब आप जैसे फ्रीक्वेंसी होता है ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे जाता है, उस तरीके से अगर कोई लाइन ड्रॉ करनी है, टेढ़ा मेढ़ा अगर लाइन ड्रॉ करना है तो कैसे करेंगे? तो इसके लिए आपको क्या करना है, शिफ्ट के साथ स्किप बटन के नीचे एक की होगा, उस की को आप प्रेस कर दीजिए और इंटर कर दीजिए। तो यहाँ पे इस तरीके से लाइन आपकी जनरेट हो जाएगी स्ट्रेट में। अब आप इसका यूज जहाँ पे करना चाह रहे हैं, जिस पैराग्राफ के नीचे, उस पैराग्राफ के नीचे आप इसको कर सकते हैं। तो ये आपका MS Word में एक मैजिक है जिससे आप अपने पैराग्राफ पे लाइन को जनरेट कर सकते हो अभी स्ट्रेट। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। धन्यवाद।